नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। नेता जो हैं वो अभिनेताओं से भी बड़े अभिनेता होते हैं। अभिनेता तो उनको एक स्क्रिप्ट दी जाती है, उसके अनुसार वो एक्टिंग करते हैं, एक्ट करते हैं। नेता जो है वो सिचुएशन के हिसाब से रिएक्ट करते हैं और उनकी एक्टिंग को पकड़ना बड़ा मुश्किल होता है। जब वो एक्टिंग कर रहे होते हैं तो लगता है कि बिल्कुल रियल टाइम जो है वो इवेंट हो रहा है और इसमें एक्टिंग का कोई पुट नहीं है और बिल्कुल ईमानदारी से और जो बोल रहे हैं वो सही सही बात है। मैं बात कर रहा हूँ पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamta banerjee की। अब 24 तारीख को सोमवार को उन्होंने जो स्टेट सेक्रेटेरिएट है जिसको नबन्ना कहते हैं उसमें एक बैठक बुलाई। बैठक में उनकी पार्टी के वरिष्ठ नेता, कुछ विधायक और एक फायर सर्विस के मंत्री, उसके अलावा स्थानीय निकायों के कुछ प्रमुख, प्रशासनिक अधिकारी, वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी और वरिष्ठ पुलिस अधिकारी, ये लोग थे। इनके बीच में mamta banerjee ने जो कहा वो सुनकर कोई भी चौंक जाएगा। उन्होंने वो सब बातें कही जो उनके विरोधी उन पर आरोप लगाते हैं। उन्होंने कहा कि बहुत भ्रष्टाचार है। उनकी टेबल पर एक कागज़ रखा हुआ था और उन्होंने देखकर कहा कि सीआईडी की रिपोर्ट, उसके अलावा लोकसभा चुनाव के दौरान जो रिपोर्ट्स मिली हैं उसके आधार पर मैं कह रहा हूँ, मुझे पता है कि कौन पैसे बना रहा है, कौन भ्रष्टाचार कर रहा है। ये जो एनक्रोचमेंट हो रहा है गवर्नमेंट लैंड पर, जो अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन हो रहा है, रेहड़ी पटरी पर जो पैसा लेकर दुकान लगाने दिया जा रहा है, ये सब कौन करता है मुझे मालूम है, कितना पैसा मिलता है। एक फ़ोटो छपी थी अभी दो तीन दिन पहले, एक किसी शहर के दौरे पर है mamta banerjee और अपने ही पार्टी के एक नेता से पूछ रही हैं कि इन लोगों को ये दुकान और ये झुग्गी लगाने के लिए कितना पैसा लिया तुमने। अब ये इस तरह का सीन तो आपने एक अनिल कपूर की फिल्म आई थी उसमें देखा होगा, जब एक दिन के मुख्यमंत्री बने थे कि सारे अपनी ही पार्टी के जो है भ्रष्टाचारियों को एकदम एक्सपोज कर देंगे। और ख़ास बात यह है, ये बंद कमरे की बैठक नहीं थी। हाँ, कमरे में थी, बंद कमरे में थी, लेकिन कैमरा भी था।
अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इससे लगेगा mamta banerjee को अब पता चल गया है कि भ्रष्टाचार हो रहा है, उनकी पार्टी के लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और इसके लिए ज़रूरी है कि वो सख्त कदम उठाए। इससे यही तो आप निष्कर्ष निकालेंगे। अब पहली बात तो ये है कि तेरह साल से mamta banerjee की सरकार है, तो ऐसा तो है नहीं कि उनको पता नहीं था कि कौन कर रहा है और इतने साल से चल रहा है तो क्यों चल रहा है। उनकी जानकारी के बिना, उनका इन्वॉल्वमेंट हो ना हो, उनकी जानकारी के बिना तो नहीं हो सकता है। तो फिर ये नाटक की ज़रूरत क्यों पड़ी? और इस नाटक का जो दूसरा अंक था वो सबसे प्रमुख है, वो सबसे महत्वपूर्ण है। ये सब उन्होंने बोला, ए, एक तरह से अपने ही नेताओं को भ्रष्टाचारी बताया, कहा कि तुम पैसे लेकर लोगों से गलत काम करने दे रहे हो। अब इसके बाद तो इस फॉलोअप इसका जो होना चाहिए था, एक्शन होना चाहिए था। जब आपको पता है कि कौन पैसे ले रहा है, कहाँ ले रहा है, कितना ले रहा है। और उन्होंने फिर जो है, जो स्थानीय निकाय के प्रमुख थे उनसे कहा कि कूड़ा नहीं उठता है, सड़क की सफाई नहीं होती है, दूसरी जो नागरिक सुविधाएं हैं वो नहीं मिलती हैं लोगों को, तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? तो उन्होंने चेतावनी दी कि दस दिन का समय दे रहे हैं, इसको सुधार लीजिए, नहीं तो मुझे एक्शन लेना पड़ेगा। तो उन्होंने एक्शन कुछ भी नहीं लिया। यहाँ तक भी गनीमत थी। लेकिन शाम को जो उन्होंने किया, उस बैठक में जितने वरिष्ठ नेता थे tmc के, उनको फ़ोन करके कहा कि मैंने ये सब जो कहा वो आपको अपमानित करने के लिए नहीं कहा, मैं आप लोगों से अपील करती हूँ। शब्द पर ध्यान दीजिए, mamta banerjee सर्वशक्तिमान मुख्यमंत्री अपने भ्रष्ट नेताओं से, मंत्रियों से, विधायकों से कह रही है, मैं आपसे अपील करती हूँ कि मन लगाकर काम कीजिए। ये नहीं कहा कि आप भ्रष्टाचार मत कीजिए। तो अब सवाल दूसरा उठता है कि आखिर mamta banerjee को इसकी ज़रूरत क्या पड़ी है? दो कारण। mamta banerjee को इस तरह की ज़रूरत समय समय पर पड़ती रहती है। आपको याद होगा 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले ऐसे ही कट मनी का जो जो सिलसिला चला था, उसमें बड़ी बदनामी हो रही थी सरकार की, पश्चिम बंगाल सरकार की और ख़ासतौर से तृणमूल कांग्रेस के नेताओं की। mamta banerjee ने सार्वजनिक रूप से कहा, जिन लोगों ने कट मनी ली थी उनसे कहा कि पैसे लौटाइए जिनसे लिया है, यानी काम के बदले, कुछ लाइसेंस दिलाने के बदले, ये कोई भी काम कराया सरकारी दफ्तर से उसके बदले में पैसा लेते हैं, कट मनी कहा जाता है वहाँ। तो कहा कि वो पैसे उन्होंने वापस करवाए। उसका बड़ा असर हुआ लोगों पर कि देखिए mamta banerjee को पता नहीं था उनके लोग जो है भ्रष्टाचार कर रहे थे, जब पता चला तो पैसा वापस करवा दिया। ऐसा तो कभी होता नहीं है।
लेकिन वो पूरा सिस्टम बदस्तूर चलता रहा। अब दो बातें हैं, ये बैठक करके जो है इसको सार्वजनिक क्यों किया, कैमरे पर क्यों बैठक की, और दूसरा जो शाम को फ़ोन किया अपने वरिष्ठ नेताओं को, उसका क्या कारण है। तो इन दोनों बातों के दो कारण हैं। पहला कारण तात्कालिक है, उसको बता देता हूँ। तात्कालिक कारण ये है कि हालांकि लोकसभा चुनाव में mamta banerjee की पार्टी उनतीस सीटें जीत गई है, दो हज़ार उन्नीस में बाईस सीटें जीती थी, इस बार उनतीस, और छः सीटें उसने भाजपा से छीनी और एक congress पार्टी से छीनी, तो उसकी सात सीटें बढ़ गई तो उनतीस सीटें हो गई। इसके बावजूद mamta banerjee चिंतित है। चिंतित क्यों है? क्योंकि उन्होंने देखा कि स्थानीय निकाय जो हैं उनमें एक सौ पच्चीस स्थानीय निकाय हैं, नगर निगम और नगर महापालिका सब मिलाकर जो है पश्चिम बंगाल में, उनमें से साठ परसेंट के वार्ड्स में तृणमूल कांग्रेस को वोट कम मिले, विरोधियों को ज़्यादा मिले, और विरोधियों में जाहिर है कि सबसे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी को मिले। तो mamta banerjee इसके लिए क्यों चिंतित हैं? गांव से उनको वोट मिल रहा है, जीत जाएंगी, ये सोच के वो इसको इग्नोर भी कर सकती थी। क्यों उन्होंने किया ये उन्होंने उसी बैठक में बताया अपने पार्टी के नेताओं को। उन्होंने कहा तुम लोग समझते नहीं हो, ये जो शहरी वोटर है, कस्बे का वोटर है, ये ओपिनियन मेकर होता है। ये जब नाराज़ होता है तो इसकी नाराज़गी कई गुना वोट के समय बढ़ जाती है, ये दूसरे लोगों को भी प्रभावित करती है, इसलिए बढ़ जाती है, तो उसका प्रभाव बढ़ जाता है। उन्होंने कहा कि लेफ्ट फ्रंट की सरकार इन्हीं लोगों की नाराज़गी की वजह से गई। जब ये लोग, ये शहरी वोटर नाराज़ हुआ लेफ्ट फ्रंट से, उसके बाद ही वो सत्ता से बाहर गए। तो अगर आप लोग संभले नहीं, अगर आपने सुधार नहीं किया, तो यही स्थिति हो सकती है। और आपको याद होगा लोकसभा चुनाव के बाद कोलकाता के जो एलीट इलाके समझे जाते हैं, वहाँ पर ज़्यादातर जो सोसाइटीज़ हैं, हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, उन सोसाइटीज़ के लोगों ने बीजेपी को वोट दिया, तृणमूल कांग्रेस को नहीं दिया। तृणमूल कांग्रेस के एक नेता ने जो है धमकी दी कि अगर जो है वोट नहीं दोगे तो नुकसान उठाना पड़ेगा। कहा कुछ पाने के लिए कुछ देना पड़ता है। तो कई शहरों में ऐसा हुआ कि जहां बीजेपी को वोट ज़्यादा मिला था वहां पानी की सप्लाई कम हो गई। अब आप इस तरह की राजनीति की कल्पना नहीं कर सकते। देवेश ठाकुर ने बिहार में एक बयान दिया था कि मैं यादवों और मुसलमानों का काम नहीं करूंगा। उनका बयान गलत था। किसी भी जनप्रतिनिधि को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए। लेकिन जितना उस पर हल्ला हुआ उसका दस फीसदी भी तृणमूल कांग्रेस के नेता के इस बयान पर नहीं हुआ। और देवेश ठाकुर ने तो केवल धमकी दी थी।
एक बयान दिया था, यहाँ तो सचमुच किया गया, पानी काट दिया गया या पानी की सप्लाई कम कर दी गई, 24 घंटे आता था तो 8 घंटे कर दिया, 4 घंटे कर दिया, ये सब किया गया। तो mamta banerjee को डर ये है कि उनकी पार्टी के नेताओं का भ्रष्टाचार कहीं उनके लिए वही स्थिति पैदा न कर दे जो सीपीएम के नेतृत्व वाले लेफ्ट फ्रंट की थी। 34 साल सत्ता में रहने के बाद भी सत्ता से बाहर हो गए और ऐसे बाहर हुए हैं कि उनकी तरफ देखने को बंगाल का मतदाता तैयार नहीं है। इस बात से mamta banerjee को डर लग रहा है। लोकसभा सीटें बढ़ने के बावजूद उनको डर लग रहा है और उनको, वो ज़मीनी नेता हैं, उनको समझ में आ रहा है कि परिस्थितियां बदल रही हैं और ऐसे जो बदलाव होते हैं वो बहुत तेज़ी से नहीं होते, वो बड़े धीरे-धीरे होते हैं। mamta banerjee ने भी 1998 से 2011, 2011, 13 साल संघर्ष किया था, तब सत्ता में आ पाई थी और उसके लिए लाठी डंडे खाए, मतलब जान भी जाने की नौबत आ गई थी, लेकिन सड़क पर लड़ती रही। और जिस तरह की हिंसा उनकी पार्टी के लोग कर रहे हैं बीजेपी के कार्यकर्ताओं के खिलाफ, उसी तरह की हिंसा सीपीएम के लोग तृणमूल कांग्रेस के नेताओं और कार्यकर्ताओं के खिलाफ करते थे। वो सब देखकर, सहकर और उससे लड़कर mamta banerjee यहाँ पहुँची हैं। लेकिन उनको ये भी मालूम है कि इसकी एक सीमा है, एक सीमा के बाद इसका असर नहीं होता। जब जनता मन बना लेती है बदलाव का तो फिर वो और कुछ नहीं देखती है, सारी बातें भूल जाती है। बस एक चीज़ उसके दिमाग में रहती है, इस सरकार को बदलना है। जिस दिन ये फैसला किसी भी राज्य की जनता कर ले, किसी भी इलाके की, उस दिन उस सरकार को कोई नहीं बचा सकता। तो mamta banerjee के मन में दो डर है, एक उनकी पार्टी का भ्रष्टाचार, फिर मैंने कहा कि ये ज़रूरत क्यों पड़ी, और उसके बाद शाम वाला जो दूसरा अंक नाटक का था वो क्यों हुआ। तो शाम वाले अंक की बात करें अब। शाम वाला अंक जो हुआ वो इसलिए हुआ कि mamta banerjee को बहुत अच्छी तरह से पता है कि उनकी पार्टी का आधार ही ये भ्रष्टाचार है। उनकी पार्टी का जो कैडर है, कार्यकर्ता है और सेकंड थर्ड रैंक के जो नेता हैं, बड़े नेता भी भ्रष्टाचार करते हैं, लेकिन वो सीधे जो है आम जीवन को, आम लोगों को प्रभावित नहीं करते ज़्यादातर मामलों में, कुछ मामलों में करते भी हैं। तो उनको मालूम है कि ये जो भ्रष्टाचार है नीचे का, ये आम लोगों को प्रभावित कर रहा है और उनको मालूम है कि इसलिए उन्होंने दूसरा अंक जो शाम वाला हुआ, जो कहा कि मैं अपील कर रही हूँ, इसलिए कि जिस दिन mamta banerjee सचमुच अपनी पार्टी के भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़ी हो जाएंगी, जिस दिन एक्शन लेंगी, पूरी पार्टी का स्ट्रक्चर धराशायी हो जाएगा।
वो चल ही इसी पर रहा है, कटमनी पर, रिश्वत पर, एक्सटॉर्शन पर। ये एक्सटॉर्शन और करप्शन की बात खुद mamta banerjee ने उस बैठक में कहा। तो एक्सटॉर्शन हो रहा है, लोगों से वसूल, कोई दुकान छोटी सी लगाए हुए है, किसी ने मकान बना लिया है, कोई जो है एक फुट आगे किसी ने कब्जा कर लिया है, उन सबसे पैसा लेना। सीपीएम के समय ये था, अब तृणमूल के कांग्रेस के समय ये हो गया है। आप पान की या चाय की एक गुमटी नहीं लगा सकते जब तक सीपीएम के कैडर को रिश्वत नहीं देंगे। तब सीपीएम के लोग लेते थे, अब तृणमूल कांग्रेस के लोग लेते हैं। तो mamta banerjee का जो पूरा पार्टी स्ट्रक्चर है वो इसी भ्रष्टाचार की राजनीति पर खड़ा है और उनको मालूम है कि इसके खिलाफ वो एक्शन लेने का साहस भी नहीं कर सकती, वो गंभीरता से इस तरह का संदेश भी नहीं दे सकती कि एक्शन ले सकती हैं। लोग पूछने लगे हैं, हमारे खिलाफ एक्शन की बात हो रही है, हाँ हमारा भ्रष्टाचार दिखता है, आपके परिवार के लोग भी भ्रष्टाचार कर रहे हैं, वो आपको दिखाई नहीं देता। और विपक्ष कह रहा है कि भाई सबको मालूम है कि ये जो पैसा इकट्ठा होता है कहाँ जाता है। तो दो बातें हैं, एक, क्या mamta banerjee को इस भ्रष्टाचार का पता नहीं था? अगर पता नहीं था तो ये बड़ी चिंता की बात है कि तेरह साल से जो मुख्यमंत्री है उसको अपनी पार्टी के भ्रष्टाचार की जानकारी नहीं है। दूसरी बात यह है कि जानकारी है और कोई एक्शन नहीं लिया तो और चिंता की बात है। मतलब ऊपर से भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया जा रहा है, उसको पाला पोसा जा रहा है। ये जो भ्रष्टाचार करने की छूट मिलती है, चाहे सीपीएम के समय मिलती थी, चाहे अब trinamool congress के समय मिलती थी, जिनको ये छूट मिलती है जिससे वो अपना साम्राज्य खड़ा करते हैं। mamta banerjee ने कहा भी कि आप लोग बड़ी-बड़ी गाड़ी में चलते हैं, लोग देखते हैं, तो ये दिखावा मत कीजिए, उसका बुरा असर पड़ता है। सादगी से जीवन बिताइए। तो उनके कहने से तो होने वाला नहीं है। जिसके पास पैसा होगा वो बड़ी गाड़ी में चलेगा, बड़े मकान में रहेगा। और ये भी कहा उन्होंने कि आप लोग जो है बड़े-बड़े जो है महंगे रेस्टोरेंट्स में खाना खाने जाते हैं। तो mamta banerjee को ये सब पता है, फिर भी कोई एक्शन नहीं हो रहा है। तो इससे ज़्यादा चिंताजनक स्थिति क्या हो सकती है?
जो अधिकारी वहाँ थे उन सबको मालूम है कि mamta banerjee को सब पता है और उनको उनकी कमजोरी भी मालूम है कि वो इस भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़ी नहीं हो सकती, बोल नहीं सकती। और उनके कैडर में ये संदेश चला गया कि वो इस भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं और कोई एक्शन ले सकती हैं, तो फिर उनकी पार्टी, उन, उनको पार्टी चलाना मुश्किल हो जाएगा, कैडर नहीं मिलेगा, कार्यकर्ता नहीं मिलेगा, नेता नहीं मिलेंगे। उनका जुड़ाव जो है वो ट्रांजैक्शनल है। आप हमें भ्रष्टाचार करने की छूट दीजिए, हम चुनाव में आपकी मदद करेंगे, वोट दिलाएंगे, जो खिलाफ वोट देते हैं उनको वोट देने से रोकेंगे, जो उसके बाद भी नहीं मानेंगे वोट देंगे उनकी हत्या करेंगे, घर जला देंगे, उनकी औरतों के साथ बलात्कार करेंगे। ये सब करने के लिए वो इसीलिए तैयार होते हैं कि उनको ये छूट मिली हुई है। और ऐसे लोग जब जनतंत्र को बचाने की बात करते हैं, जब भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाते हैं, तो हंसी आती है कि मतलब थोड़ी सी तो आंख की शर्म होनी चाहिए। ये ऐसा भ्रष्टाचार नहीं है जो छिपा हुआ है, ये खुले आम है और आम जनता रोज इसको भुगत रही है। लेकिन आपको पता है कि आपकी पार्टी का तंत्र चल ही नहीं पाएगा अगर इस भ्रष्टाचार की आपने छूट नहीं दी। तो mamta banerjee कितना भी बोले भ्रष्टाचार के खिलाफ, अपने पार्टी के नेताओं के खिलाफ, वो कोई एक्शन नहीं ले सकती। इतने सालों में कोई एक्शन लिया हो तो बताइए, आगे भी कोई एक्शन नहीं होगा। ये सब जो हुआ, ये मीटिंग और कैमरे के सामने मीटिंग और पब्लिक में जाना, ये केवल पब्लिक पॉस्चरिंग है, लोगों को धोखा देने के लिए, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए कि दरअसल ये लोग भ्रष्टाचार करते हैं, मुझे तो मालूम नहीं, मुझे पता चला तो मैंने बहुत लताड़ा, मैंने इनको चेतावनी दी है, लेकिन शाम को फ़ोन करके कहती हैं कि मैं आप लोगों से अपील कर रही हूँ। भाषा का परिवर्तन देखिए, इससे समझिए कि पश्चिम बंगाल में राजनीति किस तरह से चल रही है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।